स्वागत है आप सभी का GS magnet के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो साथियों, Bihar Police परीक्षा 2023 जो पेपर लीक का मामला है, यानी कि 1 अक्टूबर को जो आपका परीक्षा संपन्न हुआ है और प्रश्न पत्र का जो आंसर था मार्केट में परीक्षा से पहले वायरल हो रहा था, इसको लेकर के आप सभी जानते हैं कि कल ही ईओयू यानी कि आर्थिक आपराधिक इकाई की टीम गठित की गई थी इसको जांच के लिए। और देखिए परीक्षा कैंसिल होगा या नहीं, Official Notice आ गया है, तो हम लोग इस वीडियो के माध्यम से ऑफिशियली नोटिस को पढ़ेंगे और समझेंगे कि आखिर इस नोटिस में क्या बताया गया है। तो आइए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। ऑफिशियली नोटिस को पढ़ करके समझ लेते हैं कि आखिर नोटिस में क्या बताया गया है। एडीजी एयूयू नैयर हसनैन खां के द्वारा रिपोर्ट मांगा गया है और इसके लिए कल ही 2 अक्टूबर 2023 आप लोग स्पष्ट रूप से देख सकते हैं लेटर जारी कर दिया गया था। आइए इस लेटर में क्या दिया गया है हम लोग पढ़ करके समझ लेते हैं। देखिए आप सभी लोग देख सकते हैं कि पत्रांक 308 Bihar Police मुख्यालय आप लोग स्पष्ट रूप से देख सकते हैं और यहाँ पर बताया गया है अपर पुलिस महानिदेशक आर्थिक अपराध इकाई बिहार पटना। देखिए आर्थिक अपराध इकाई यानी कि जो इसके एडीजी है नैयर हसनैन खान के द्वारा यह लेटर जारी किया गया है और इसमें देखिए बताया गया है कि सभी वरीय पुलिस अधीक्षक, सभी पुलिस अधीक्षक बिहार यानी कि बिहार के अड़तीसों जिला के लिए यह लेटर जारी किया गया है। इस बात को आप लोग समझ जाइए। देखिए विषय में आपको स्पष्ट रूप से बता दिया गया है कि केंद्रीय चयन पार्षद सिपाही भर्ती बिहार पटना के द्वारा 1/10/2023 को आयोजित प्रतियोगिता परीक्षा से संबंधित कांडों की विवरणी, यानी कि जो जो मामले आए हैं सामने, जैसे कि पेपर लीक का मामला सामने आया है, सभी मामलों के संदर्भ में यह लेटर जारी किया गया है। लीजिए आप सभी लोग, महाशय उपरोक्त विषय के संबंध में कहना है कि चयन पार्षद सिपाही भर्ती प्रतियोगिता परीक्षा यहाँ देख लीजिए 1/10/2023 को संपन्न हुई है। इस परीक्षा से संबंधित परीक्षा के दौरान परीक्षा की तिथि से पूर्व यहाँ पर आप लोग स्पष्ट रूप से देखिए जो प्रश्न पत्र के आंसर वायरल किए हैं, यानी कि सल्वर गैंग, कदाचार, अनियमितता से संबंधित सभी प्रतिवेदित कांडों की प्राथमिकी की प्रति एवं जब्ती सूची के प्रति कल दिनांक 3/10/2023 के पूर्वाह्न 11 बजे तक, ध्यान रखिए यहाँ पर आर्थिक अपराध इकाई बिहार पटना में ईमेल एवं विशेष दूत के माध्यम से भेजा जाना सुनिश्चित करें। यानी कि देखिए, इस लेटर के माध्यम से प्रत्येक जिले के जो एसपी है और ध्यान रखिए एसएसपी है, सभी को यह निर्देश दे दिया गया है कि एक अक्टूबर को जो भी सल्वर गैंग है और जिनका भी गिरफ्तारी हुआ है, जो जब्ती किया गया इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, इन सभी की जानकारी यानी कि ईओयू को देना है। आज तीन दस दो हज़ार तेईस ग्यारह बजे तक आप ऑनलाइन भेज सकते हैं या देख लीजिए यहाँ पर विशेष दूत के माध्यम से भी भेज सकते हैं। देखिए यहाँ पर प्रतिलिपि में आपको बताया गया है कि सभी क्षेत्रीय पुलिस महानिरीक्षक, उप महानिरीक्षक बिहार पटना को सूचनार्थ एवं ससमय, देख लीजिए यहाँ पर अनुपालन सुनिश्चित कराने हेतु क्रियार्थ, यानी कि सभी जिलों के जो भी महानिरीक्षक है, उप महानिरीक्षक है, उन सभी के लिए यह लेटर जारी किया गया। ठीक है, तो देखिए Bihar Police paper leak मामले को लेकर के कल से ही जो csbc के अध्यक्ष एस के सिंघल जी हैं, कल से दावा कर रहे हैं, कल से ही उनका स्टेटमेंट आ रहा है कि सिपाही भर्ती परीक्षा का पेपर नहीं हुआ लीक। केंद्रीय चयन पार्षद के अध्यक्ष का दावा, हमारे इंटरनल अरेंजमेंट मजबूत है, कहीं से भी कुछ लीक नहीं हुआ। देख लीजिए, इनको थोड़ा सा पहचान लीजिए, अच्छे से पहचानिएगा। एक माइक में स्टेटमेंट दे रहे हैं कि आशय जी, एक बात आप भूल रहे हैं, उसे शांति दिमाग करके याद कीजिए कि आपका जो सेकेंड शिफ्ट का एग्ज़ाम है, इस एग्ज़ाम को शुरू होने से पहले स्टडी मोड के जो डायरेक्टर है अमित सर आपके कार्यालय गए थे, आपसे मुलाकात भी हुआ था और आंसर का फोटोकॉपी यानी कि जो आपका प्रश्न पत्र है उसका आंसर जो है, आंसर का फोटोकॉपी भी आपको दिया गया है प्रूफ के रूप में, तब भी आप नहीं मान रहे हैं। पेपर आपका थोड़ी है कोई बोल रहा है कि वायरल हुआ है, पेपर का जो आंसर है, आंसर के पूरे मार्केट में परीक्षा से पहले तीव्र गति से वायरल हुआ है, इस बात को मानिए। देखिए गरीब बच्चे काफ़ी मेहनत करते हैं, रात के रात एक मोमबत्ती के सहारे पढ़ते हैं, कितना मच्छर से कटवाते हैं, ये कोई ठीक नहीं है। महाशय जी, परीक्षा को रद्द कीजिए, आपसे यही अनुरोध रहेगा। अच्छे ढंग से परीक्षा करवाइए जिससे गरीब बच्चों का सिलेक्शन हो सके, पढ़ने वाले का सिलेक्शन हो सके। और आपके पास हर चीज़ का डिटेल तो होगा ही, कितना सारा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस पकड़ा गया है, बहुत सारे लोगों को चीटिंग कराते हुए पकड़ा गया है। अब इससे ज़्यादा आपको प्रूफ क्या चाहिए? तो स्टेटमेंट csbc के अध्यक्ष एस के सिंघल जी का आपने देख ही लिया। आपका क्या राय है कमेंट में हमें ज़रूर बताइए। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले घंटी को जरूर दबा दीजिए ताकि कोई भी वीडियो Bihar Police से संबंधित लाया जाए तो यूट्यूब के द्वारा वीडियो का नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पे प्राप्त हो सके। ठीक है।